हलो फ्रेंड्स and विल्कम बैक तो माई चैनल बिंगॉली फामली इन यूए जहां मैं बात करती हूँ यूए और ट्रावल से रिलेटेड छोटी बड़ी खबरों की तो दोस्तों आज के इस वीडियो में बात करेंगे आप लोगों में से बहुत लोगों का कुश्चिन है क्या विजिट वीज़ा भी इस समय पर बंद कर दिये गया है विजिट वीज़ा नहीं मिल रहा है बहुत दिन हो गया है विजिट वीज़ा अपलाई किये अभी तक विजिट वीज़ा नहीं आए है especially ये जो question आये हैं ये पाकिस्तान और बंगलादेश के लिए आये हैं तो guys आप सबसे request है video को enter के देखिएगा ताकि पूर update आप सबको पता चल सके तो दोस्तों UAE visit visa का क्या update है अभी तो मैंने पिछली वीडियो में ही बताया था कि अगर आपको UAE का visit visa चाहिए चाहे एक मैने का हो दो मैने का हो तो आप लोग place of issue जो है वो दुबाई रखके कीजिए आप लोग का easily visa आ जाएगा अब यहाँ पर बात आती है कि अभी तक पाकिस्तान और बंगलादेश के visa ban है बहुत लोगों ने question किया है क्योंकि उनके visa नहीं आ रहे है तो यहाँ पर मैं आपको बता दूँ कि कोई भी visa ban नहीं है visit visa पाकिस्तानियों के भी आ रहे है और बंगलादेश के लोगों के भी visit visa आ रहे है लेकिन visa में जो है वो delay है ठीक है डीले है मतलब पहले क्या होता था जैसे इंडियन का इस समय पे आ रहा है दो या तीन दिन में visit visa आ जा रहा है तो अगर आप पाकिस्तान के हैं या बंगलादेश के है तो आपका wasit visa deleting हो सकता है लेकिन ऐसा नहीं है कि पाकिस्तान के बंगलादेश के visa नहीं आ रहे हैं पाकिस्तान के कुछ band cities है ये बहुत पहले से ही band cities है कौन-कौन से cities है आप लोग अगर google करते हैं तो वहाँ पर पूरे UA के तरफ से जो पाकिस्तान की band cities है उसका list आपको दिखा देगा ठीक है तो उनको छोड़ के बागी कोई जगों के भी band नहीं है तो आप लोग Google करके देख लीजिए कि आप लोग उस जगह से आ रहे हैं कि नहीं आ रहे हैं तो आपका वीजा में भी रिजेक्ट हो जाए या फिर आपका वीजा ना लगे लेकिन अदर्स के वीजा लग रहे हैं इंडियन्स के भी लग रहे हैं पाकिस्तानियों के भी लग रहे हैं मंगला देशों के भी लग रहे हैं तो visit visa में कोई भी दिक्कत नहीं है फिर उसके बाद जो questions आ है वो ये आएं कि अगर हम visit visa पर आते हैं तो क्या visit to work convert होगा कि नहीं होगा तो देखिए अगर आप लोग visit visa में आते हैं तो work visa का क्या condition है आपको पिछले वीडियो में ही मैंने update दिया था कि पूरा 50-50 condition हो गया है आपका वीजा लग भी सकता है नहीं भी लग सकता है skilled category नहीं लग रहा है unskilled category लग जा रहा है कहीं पे कहीं पे unskilled category नहीं लग रहा है skilled category लग जा रहा है तो यह अभी सेनारियो है work visa का बाकी visit to work visa अगर आपकी job लगती है और वहाँ पे demographic diversity को माना जा रहा है follow किया जा रहा है तो आपका work visa भी लग जाएगा third question ये है कि क्या visa transfer हो रहे है skilled और unskilled category के inside the UAE अगर आप skilled category unskilled category में आ रहे हैं तो visa transfer हो रहे हैं कोई भी उसमें मसला नहीं है कोई भी problem नहीं है transfer visa transfer बहुत इजली हो रहा है cancelled visa से नया visa लगने में थोड़ी बहुत problem है लेकिन visa transfer में कोई problem नहीं है तो ये है आज का update visit visa बहुत लोगों के आ रहे हैं ऐसा नहीं है नहीं आ रहे time जादा लग रहा है reject भी हो रहे हैं इसमें मैं ऐसा नहीं बोल रहे हूँ कि reject नहीं हो रहे है rejection भी हो रहे है लेकिन visit visa आ रहे है तो ऐसा नहीं है कि visit visa बंद है तो guys I hope इस वीडियो में आपके जितने questions से वो clear हो गए होंगे और भी कोई question हो आप लोग comment में करके रखिए मैं जरूर से उस पर वीडियो बनाने की पूरी कोशिश करूंगी मलते है नेक्स वीडियो में एक नहीं अप्डेट के साथ तब तक हले good bye and take care